हेलो जी गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं आरती स्वागत करती हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर तो जी आज मैं आपको बताने वाली हूं उस जगह के बारे में जिसको हमने अपने जहन में अपनी आत्मा में उतार सब्सक्राइब करते हैं और कुछ समय पहले हम वहां से मजबूरी में छोड़कर हमें आना पड़ा उधर से क्या-क्या मजबूरियां थी मैं आज आपको बताने वाली हूं लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू कि किस कारण हम विकानेर गए थे ठीक है आज ये बात भी बता देती हूं काफी लोग पूछ रहे थे जब मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाला था तब हम हमें महंद्रेड का जो घर सा ये भी छोड़ना पड़ा तो एक एक वीडियो में तो ये विल्कुल भी कंपलीट नहीं हो पाएगा सारी कहानी इसलिए मैं एक एक जगे जब मैं 6th class में थी और मेरा छोटा भाई है वह 5th class में था रेनू 10th उसने कर लिया था 11th class में थी वह 11th class में 11th हो गया था उनका उनका वने बायो ले रखी थी काफी अच्छी थी वह पढ़ने में तो यहां पर मेरे मामा की साधी होने वाली थी तो टेंसन होने लगे लगे की तरीके से हो जाता है ना कि भाई दूसरे की बेटी आएगी बहु बनके आएगी तो थोड़ा सा क्या पता आगे पच्छों को कैसे रहना पड़े हैं और ममी का कुछ सुनना ना पड़े हैं अब हर माबाप को होती है चाहे भाबी और मामी कितनी बैच्छी हों वैसे मैं को बता दूं कि मेरे जो मामा मामी है नाना नानी है वो छाटके ही मिले मुझे तो दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है मतलब जो बहुत ही अच्छे करम करके आता है नहीं सानोनी को ऐसे मिलते हैं क्योंकि आज मेरी ममी पाए हुए लगबग 25 साल हो गए मेरी 25 साल से ममी यही माई के में और आज तक कभी ऐसी शिकायत नहीं मिली है कि कुछ उल्टा सिधा बोलने को सुनने को मिला हो ठीक है लेकिन माबाप तो माबाप होते हैं उन्हें टैंसन होने लगी और उन्होंने हमारा घर विकानेर में बनवा दिया और विकानेर में बनवाने का भी सबसे लग है वहां के माहूल से और वहां पर हमारे परीचित्पी थे जो मेरे नानी जी है उनकी भाईया वहीं पर रहते हैं तो उन्होंने कहा कि वहां सेफ है वहां अच्छा है मतलब बच्चे भी आराम से रह लेंगी और तुमारी टैंसन भी दूर हो जाएगी तो एक प्लोट तो एक शेया फैसे जगह भी समय अलग ही थिवह है ऐफ्युआ बड़ेश्यक अलगे थी फिर समय गुजरता गया कुजरता गया हमें इतना जदा लगा होता गया की वहां से 3 लोग ही की बोली में ही निचोड़ दिया वगवान ने मुझे भी रास्थानी लेंग्वेज और रास्थानी कल्चर पहनावा जो भी कुछ है काफी जागा पसंद है तो हम भी उसमें ढलने लगे धीरे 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 और हरियाना की यादे थोड़ी-थोड़ी कम होती गई अच्छा तो और वहां पर इतना सुविधाई नहीं थी मतलब जो पास के स्कूल थे उनमें इंग्लिश मीडियम में नहीं था यहां पर पूरा इंग्लिश मीडियम है अरियाना के अंदर तो वहां जाके उसको चेंज करना पड़ा वो बायो से सीधा आर्ट में आगई मेडिकल से सीधा के अंदर आ गई बहुत अफसोस हुआ उसको फिर दूसरे बाद जिम्मेदारियां भी काफी आ गई थी उसके उपर वहां जाके उसने 11th क्लास से टीचिंग करना शुरू कर दिया था और हम छोटे थे हम जब स्कूल जाया करते थे हमें इतनी नोलेज नहीं थी लेकिन जो ममी और रिनु है उन्हें ही पता है जो असली स्ट्रगल क्या होता है लाइफ के अंदर उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया और तिर एक वक्त आया जब मेरे भी स्कूल कंपलेट हो गया और मुझे भी कॉले किलोमेटर दूर रोज रोज ओटों में पता है मैंने के आजार रुकत ओटों के देने पड़ेंगे इस चक्कर में मैं जब स्कूल जाती थी तो साइकल से जाती थी तो मैंने अपनी जो कॉलेज थी ना वह भी अपनी साइकल से पूरी करी कि इस चाहर किलोमेटर रोज के आने-जाने के हो जाते थे मेरे लगमग 5 तक सब्सक्राइब उसके बाद क्या होता है की समय आया और रेनूरी दिया इनका रिस्ता हो गया और छोटे भहिया उनको भी जो मिल गई गुजरात में और जो मेरे बालाना पड़ा, और बच गें मैं, और मंमी, भाहन कोई नहीं वहाँ पर थोड़ा सा रहते हैं कि दो मा बेटी ष़ास खा लिये नहीं, तो वहां पर हमारे नाना जी ने हमारा साथ नहीं छोड़ा कि से कि दाल योगी यह तो तो पिर हम मतलब, स County तो वहां दिदी की साथी हो गई फिर मैं ममी और नाना जी उधर रहने लगे कभी कभी नाना जी यहां आ जाते हैं क्योंकि वहां का जो एरिया है काफी सेफ है पीखानेर में अकेली लेडिज रह सकती है इतनी गारेंटी है अकेली मा बेटी मतलब कोई खत्रे वाली बात नही कि किसी ने एक नजर उठा के देखा हूं सब लोग इतनी रिस्पेक्ट देखते थे और आज भी उनके कोल आते हैं तो रोना आँख बारी आती है कि जब वह याद करते हैं कि तुम लोग कहा गए आ जाओ तो हमें पी आज भी लगता है कि क्यों चवड़ा वी काने और फिर क्या होता है रिनों कि शादी हो गई वह यह सब लोग इधर आगे धीरे और समय निकलता गया वहां की जो लाइफ थी मैं और मम्मी वस खाली रह गए थे और धीरे अपना जो अटाइम था वह पास करने लगे एक कभी बाग वर्क गीता में जाते कभी मतलब मेरा कॉली compr है उसके अलावा है ये जो Market वार कि मार्केट बहुत ज़्याद मेये भूछ अच्छे लगती हैए बहुत याद आती हैसे ना कि मर्जी कर टेते हैं वह अच्छा लगता था पिन दो और फिर एक दिन ऐसा आया कि मेरा रिस्ता देख लिया और सब्सक्रा दूए मगा किaden होगा ममी होग कि मान पह다가 मा मन घरल मेरा थो यह मानना ठाइ 실डिक कि मुझ्टे मही ही रहना है मेरी साधी ना हो लेकिन मेरी एक नहीं चली और मेरी साधी हो गई और जब मैं स्टेशन पे रेले स्टेशन के उपर बैठी थी तो आज भी मैं वो टाइम नहीं बूल सकती जब मैं रेले स्टेशन पे बैठी ती और मैं उस जेगे को चारो तरफ से देगे थी कि वो जेगें छूट जाएगी अब हम से अभी भी नहीं जा पाएंगे यह मतलब जाते तो हम हैं अभी भी कभी कभी जैसे कि क्या हो गया साल छे मेने में वो भी दो दिन के लिए ऐसा नहीं पता नहीं मेरे ले तो मेरा माई का भ्यई था जो जोड़ी छूट गया आपो ढूले म्हाइनरे हमने यहां जाओ लोग याहां आती है आ हम को जब ही मह करनी मांता के मंत जब ही मुक मिलता था हम बाह पैदप बी गयए थीझ जब हुए थोटे थे निकती में तब ही फैद्हीं क बीछवा इन जब कि उन्होंने ही हमें मतलब वहां पर शरण दीती रहने के लिए और पता नहीं कौन सा आम सी गुना हुआ जो जगह में छोड़ने पड़े कि अभी भी मतलब घर तो है हमारा लेकिन उस घर में रहने वाला कोई नहीं है वहां पर अभी हम वैसे तो गर में कितने सारे पांच छे लोग हैं लेकिन उगर बंद है क्या कर सकते हैं जी मैं ऐसी हूँ मतलब याद आगाई तो हमकी कंट्रोल नहीं होड़ा ठीक है हम फिर बात करेंगे हम बिलेंगे नेस्ट व्लोग में आप अपना ध्यान रखेगा ठीक है